फॉर्स पॉश्चन है तैन एक्स इपोस्टू रूट 3 तैन एक्स इपोस्टू रूट 3 तो सब्सक्रे पहले हम इसका जनरल सुलूशन लिखावते हैं तैन एक्स इस इक्स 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 रूट 3 तैन के वालव होती है 60 डिगर पर और एक्स इपर प निखें तो 5 बाइट से चीख सकते हैं यहां पर हो गया और उनको मालूम है कि वन tan x is equal to tan theta x is equal to n pi plus theta यह जिन्रो सुलूइशन होगा इसका तो principal solution निकाले हैं लिए पहले हमको इसका जिन्रो सुलूइशन निकना होता है x is equal to n pi plus pi by 3 and is an integer integer का बतलब होता है 0, 1, 2, 3, 4, minus 1, minus 2, minus 3 अब हमें वो values find करनी है यह गया सब general solution निकाल कर आए है general solution अब हमको इसमें principal solution निकाल लाएं वो सारी values जो 0 और 2 pi के बीच में exist करेंगी तो यहाँ पर हम n को जूस कर सकते हैं अगर हमने n को पहले first case में n is equal to 0 लिया तो x की value जो मारे पास आएगी वो pi by 3 है और यह 0 और 2 pi के बीच में लाएता लिया इसलिए principal solution होगा फिर हमने n is equal to 1 ले लिया तो यह कितना है का pi plus pi by 3 x is equal to pi plus pi by 3 is 4 pi by 3 अगें यह भी 0 और 2 pi के बीच में लाए कर रहा है अगर हम n की value 2 लेंगे तो 2 pi plus pi by 3 2 pi के beyond हो गया 2 pi से value बढ़ी हो गई इसलिए यह value हम आप consider नहीं करेंगे n is equal to 2 पर हमें principal solution वाली value हमें हमें लेगी अब अगर n is equal to हम minus 1 रखते है minus 1 जब रखेंगे तो minus pi plus pi by 3 तो minus 3 pi plus pi by 3 minus pi by minus 2 pi by 3 आएगा तो यहाँ पर अगर हम देखें यहाँ पर मैं solve पर टिखा रहा हूँ अगर हमने n को minus 1 रखा तो x is equal to minus pi plus pi by 3 which is equal to minus 3 pi plus pi by 3 minus 3 pi plus pi इतना होगा minus 2 pi minus 2 pi by 3 तो यह अगें 0 और 2 pi के बीच में नहीं है तो हमने यह देखा कि इसके आगे जो भी values रखेंगे minus 2 minus 3 वो तो values ऐसे भी 0 और 2 pi के बीच में नहीं आएगी तो हमारा जो principal solution होगा principal solution गिवन होगा x is equal to pi by 3 and x is equal to 4 pi by 3 तो जब भी questions पर प्रिंसिपल solution find रणे होगे तो हम वो values को check करेंगे general solution इतने के बार जो 0 और 2 pi के बीच में लाइट करेंगी